Hello everyone, management mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे models of organisation behaviour. तो Organisational Behaviour के पांच मॉडल्स होते हैं। फर्स्ट आता है ऑटोक्रेटिव, सेकंड आता है Custodial, थर्ड आता है सपोर्टिव, फोर्थ है Collegial और फिफ्थ है सिस्टम। इनको डिटेल में देखने से पहले डिस्क्रिप्शन में आप Organisational Behaviour से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आप सभी को पता होगा Organisational Behaviour मीन्स लोगों का कैसा बिहेवियर है Organisation के अंदर, उसको हम पता करते हैं। तो मॉडल किसी भी चीज़ का एक बेसिक स्ट्रक्चर जिससे कि हमको पता चलता है कि वो कैसे बनने वाली है। अगर किसी बिल्डिंग को बनना है तो उससे पहले उसका मॉडल बनाया जाता है कि बिल्डिंग इस टाइप की बनेगी, इतने फ्लोर्स होंगे, हर फ्लोर पे इतने रूम होंगे, ये ये चीज़ें होंगी, वो उसके मॉडल को बताता है। वैसे ही Organisational Behaviour होता है कि Organisation के अंदर लोग कैसे बिहेव करेंगे, ये इन मॉडल पे बेस्ड होता है। तो ये पांच मॉडल जिनको कि हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है Autocratic Model. इसको अथॉरिटियन मॉडल भी बोलते हैं, जिसका मतलब होता है सत्तावादी मॉडल कि यहाँ पे एक के पास पावर होती है, सत्ता होती है और वही सबको चलाता है। ये मेनली पावर के बेसिस पे चलता है। जो भी वर्कर्स है यहाँ पे वो डिसिप्लिन में रहते हैं और वो जो भी टॉप मैनेजमेंट बोलता है, उनने जो भी काम करने को दिया है उनको ये फॉलो करते हैं, उसको पूरा करते हैं। तो सारे डिसीजन लेना, स्ट्रेटजीज बनाना, पॉलिसीज बनाना, ये कंपनी के सीनियर मैनेजमेंट का काम होता है, इसलिए इसको अथॉरिटियन स्टाइल बोला जाता है। जो लोअर लेवल के एम्प्लॉयज या पर्सन्स होते हैं वो सिर्फ जो सीनियर मैनेजमेंट ने डायरेक्शन दी है, काम बताया है, उसको करते हैं। अगर लोअर लेवल एम्प्लॉयज उस चीज़ को फॉलो नहीं करते तो उनको पनिशमेंट भी मिलती है। तो इस मॉडल के अंदर जो भी लोग हैं वो इजीली इरिटेट हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे उनके पास सिक्योरिटी नहीं है, वो सुपीरियर नहीं है, जो भी वो काम कर रहे हैं उसके लिए उनको बहुत कम पैसे दिए जा रहे हैं। तो ये मेन मॉडल की प्रॉब्लम होती है कि इसमें लोग बहुत जल्दी इरिटेट हो जाते हैं। तो ये मॉडल पावर पे बेस्ड होता है, टॉप मैनेजमेंट या सीनियर मैनेजमेंट सारी चीज़ें डिसाइड करता है और लोअर लेवल को उसको फॉलो करना होता है। नेक्स्ट आता है Custodial Model. ये मॉडल का स्ट्रक्चर होता है कि रेम्यूनरेशन पे, मतलब एम्प्लॉयज़ ने जितना काम किया है उतने आप उसको पैसे दें या उसको उतनी बेनिफिट्स दें। तो एम्प्लॉयज़ को आप फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल, मतलब पैसे में और बिना पैसे के भी बेनिफिट्स दे सकते हैं, जिसमें आप जॉब सिक्योरिटी, जहाँ पे वो नौकरी कर रहे हैं वो उनकी स्थिति है, फेयर कंपनसेशन, उनका मुआवजा, बोनस, पेड ऑफ टाइम, मतलब अगर उन्होंने ज़्यादा टाइम तक काम किया तो उनको ज़्यादा पैसे मिले, प्राइजेस मिले। तो इसका मेन गोल होता है कि आप उनको मोटिवेट करते रहें जिससे कि प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती रहेगी। लोगों को कुछ ना कुछ मिलता रहता है तो वो खुश होकर काम को करते रहते हैं। तो इस मॉडल के अंदर एम्प्लॉयज ज़्यादा देर तक आपकी कंपनी में, आपके बिजनेस में काम करते रहते हैं क्योंकि उनको अच्छे पैसे मिलते रहते हैं या अच्छा रेम्यूनरेशन मिलता रहता है। तो ये बिजनेस इस स्ट्रेटजी को यूज़ करता है रिसोर्सेज सस्टेनेबिलिटी के लिए, मतलब जो भी आपके फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जो भी आपके संसाधन हैं, आप उसको अच्छी तरीके से यूज़ कर सकें।
तो इस स्ट्रेटजी में जो भी लोग हैं वो मैनेजमेंट या बॉस पे भरोसा नहीं करते, बल्कि कंपनी पे भरोसा करते हैं और इसलिए वो सेटिस्फाइड रहते हैं। तो मतलब जैसा उनको पैसे मिलेंगे वैसा वो काम करते रहते हैं। नेक्स्ट आता है Supportive Model. ये मॉडल का एजम्पशन होता है कि लोगों को आप सपोर्ट करते हैं, इसमें आप ऐसी लीडरशिप स्टाइल का यूज़ करते हैं जो कि लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड करे, तो वो सेल्फ मोटिवेटेड रहेंगे। ये मैनेजर को हेल्प करता है कि वो अच्छी तरीके से किसी भी चीज़ को अचीव करें। Supportive Model का लक्ष्य होता है एम्प्लॉयज़ कैसे मैनेजर और स्टाफ मेंबर्स के बीच में मजबूती से बातचीत को बना के रखते हैं, मतलब दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपका फोकस होता है साइकोलॉजी पे, इंस्पिरेशन पे, लोगों के काम करने को आप कैसे और प्रोत्साहित कर सकते हैं ताकि वो और मोटिवेट होके काम को करें। तो Supportive Model बेस्ट होता है जब आपका वर्किंग एनवायरनमेंट अच्छा हो, जहाँ पे लोग काम कर रहे हैं वो अच्छा हो, मैनेजमेंट को सपोर्ट करना चाहिए, सबके बीच में स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप होना चाहिए, एक दूसरे के साथ अच्छा बिहेवियर होना चाहिए, अच्छा कम्युनिकेशन होना चाहिए, जिससे कि आपका वर्क एक्सपीरियंस अच्छा होता है। मतलब सब सपोर्ट करते हैं आपको काम करने के लिए, तो आप अच्छी तरीके से काम करेंगे। जो भी आपको रिसोर्सेज चाहिए, जो भी आपको चीज़ें चाहिए वो आपको प्रोवाइड की जाती है ताकि आप अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकें। नेक्स्ट आता है Collegial Model. ये मॉडल बेस्ड होता है कि जो भी लोग हैं ग्रुप में वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, जिम्मेदारियों को बांट लेते हैं या शेयर कर लेते हैं। मतलब यहाँ पे आप टीम में काम करते हैं, टीम मिलके काम करती है। ये मॉडल बेस्ड होता है कि कैसे आप अच्छे कोलैबोरेशन को इनकरेज कर सकते हैं, मतलब लोग एक दूसरे के साथ मिलके काम करें। कोई अकेला व्यक्ति अगर किसी काम को करता है तो उससे अच्छा है कि लोग टीम में काम करें, मिलके काम करें, जिससे कि वो अच्छी तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं, इनकरेज कर सकते हैं, आपको अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं। अगर मैनेजर और एम्प्लॉयज़ कोलैबोरेट होकर टीम में काम करेंगे तो उनका बॉन्ड और अच्छा होगा और स्ट्रांग होगा। वो मीटिंग्स को अटेंड कर सकते हैं, अपने ओपिनियन रख सकते हैं, एक दूसरे के साथ रिस्पेक्ट से रहेंगे और अच्छा वर्किंग इन्वायरमेंट क्रिएट होगा। तो यहाँ पे फोकस किया जाता है कि लोग अकेले काम करने से बेटर है कि टीम में काम करें। लास्ट आता है सिस्टम अप्रोच। सिस्टम अप्रोच बताता है कि आप Organisation के सिस्टम को देखते हैं, जिसमें आपका Organisation का स्ट्रक्चर कैसा है, कल्चर कैसा है, वर्किंग इन्वायरमेंट कैसा है, कंसिस्टेंस की पॉलिसीज कैसी है। तो यहाँ पे आपको बैलेंस बनाना है किसी भी व्यक्ति के ऑब्जेक्टिव में, मतलब उनका क्या उद्देश्य है और बिजनेस का या Organisation का क्या उद्देश्य है। जो भी लोग हैं उनके डिफरेंट गोल रहते हैं, उनकी डिफरेंट एबिलिटी, योग्यता रहती है, क्षमताएं रहती हैं, जिस तरीके से वो काम करते हैं। तो मैनेजर और स्टाफ को देखना है कि कैसे उनके इंटरेस्ट को बना के रखा जा सके। जो भी Organisation के गोल के लिए सब लोग मिलके काम करते हैं कि जो Organisation का गोल होगा वही इंडिविजुअल का गोल होगा। अगर Organisation के गोल्स को अचीव किया जाता है, अगर आपकी कंपनी ग्रो करी है तो आपका भी प्रमोशन होगा, आपको भी सैलरी ज़्यादा मिलेगी, जो भी आपके ऑब्जेक्टिव्स है वो भी अचीव होंगे। तो सारे स्टाफ मेंबर और मैनेजमेंट फील करता है कि उनके बीच में अच्छे रिलेशनशिप होना चाहिए और वो ऑब्जेक्टिव को शेयर करें, मतलब सेम ऑब्जेक्टिव के लिए सब मिलके काम करें। यहाँ पे लोग सेल्फ मोटिवेटेड होते हैं, सेल्फ इंटरेस्टेड रहते हैं किसी भी काम को करने के लिए, ये एक पॉजिटिव वर्क प्लेस को क्रिएट करता है, मतलब अच्छे इन्वायरमेंट को क्रिएट करता है, अच्छे कम्युनिकेशन नेटवर्क को बताता है, कोलेबोरेशन को बताता है और यहाँ पे एम्प्लॉयज़ और कम्युनिटी के लिए सिस्टम मॉडल बहुत सारी वैल्यू को क्रिएट करता है। तो इस वीडियो में आपने देखा कि क्या डिफरेंट मॉडल्स होते हैं Organisational Behaviour के। फर्स्ट था ऑटोक्रेटिव, सेकेंड है Custodial, थर्ड है सपोर्टिव, फोर्थ है कॉलेजियस और फिफ्थ है सिस्टम। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.